हेलो दोस्तों, S.k Electronic's work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये है स्मार्ट 32 इंच की एक एलईडी टीवी जो कि दोस्तों कंपनी से बंद होके आई है। मतलब बंद तो कस्टमर के ही हो गई थी, लेकिन उन्होंने बंद करके दे दी है। उन्होंने बोला कि इसका मदरबोर्ड ही चेंज होगा, इससे पहले इसमें कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ चेक करी होगी और एक दो टेक्नीशियन के पास भी गई है, उन्होंने मदरबोर्ड का खर्चा बताया कि मदरबोर्ड डलेगा इसके अंदर। तो दोस्तों हम देखेंगे इसमें क्या फॉल्ट है ऐसा कि इसमें दोस्तों मदरबोर्ड डालने के उन्होंने पूरे पूरे टाइम बता दिया और समय बता दिया कि इतने दिन में डलेगा ये है, और खर्चा बता दिया। तो पच्चीस सौ तीन हज़ार रुपये बता रहा है, कोई पैंतीस सौ बता रहा है। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं ऐसा क्या फॉल्ट है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये इसकी मेन लीड है, यहाँ पे देख सकते हो ये, और ये पावर बोर्ड में डायरेक्ट कनेक्ट है, आप देख सकते हो अच्छे से। और यहाँ पे इसमें कोई लाइट वाइट भी नहीं आ रही है, ये देखिए यहाँ पे कोई लाइट आती है ना, कोई पैनल में कोई भी लाइट है। और मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, देखिए बोर्ड भी चालू है, देखिए अडेप्टर बंद है, ये मैंने यहाँ लगाया, देखिए ठीक है ना, ये देखिए अडेप्टर चालू हो गया। तो यहाँ पे लाइन है। तो देखेंगे दोस्तों ऐसी क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। ये दोस्तों कॉपी है, प्योर सैमसंग नहीं है, आप देख सकते हैं, बट इसे फुल स्मार्ट है। फुल स्मार्ट बोर्ड को रिपेयर करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट मानते हैं भाई, लेकिन इतना डिफिकल्ट नहीं होता। तो चलिए भाई हम आपको दिखाते हैं अभी खोल के। तो देखिए दोस्तों आपको मैं आप यहाँ पे बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा इसको रिपेयर करके। तो हम इसे यहाँ पे बैक पैनल पे आ जाते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ इसका मदरबोर्ड लगा हुआ है। तो इसे हम कर लेते हैं सीधी तरफ से पहले, सबसे पहले हम इसे सीधा कर लेंगे। यहाँ पे ये हमने सीधा कर लिया, ठीक है जी। उसके बाद हमें यहाँ पे इसके सारे पेज खोलने होंगे। यहाँ पे हम इसके सभी पेज खोल लेते हैं। तो यहाँ पे हमें सभी इसके पेज खोलने होंगे। तो देखेंगे दोस्तों ऐसा क्या फॉल्ट है जो कि सभी ने ये मना कर दिया कि इसमें बोर्ड डलेगा। भाई जिस फॉल्ट को नु कहते हैं ना, इसमें ये नहीं हो सकता, उसको करने में मज़ा आता है जिस काम में आप एक्सपर्ट हो। तो चलिए दोस्तों इसके यहाँ जल्दी से पेज खोल लेते हैं। और जो चैनल पर आप नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना और वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, वीडियो अच्छी लगे तो, क्योंकि आपके लिए मेहनत करके वीडियो बनाते हैं, तो बिना लाइक किए मत जाया करो। तो यहाँ पे हम इसके सारे पेज खोल लेते हैं। तो पेज काफ़ी सारे लगे होते हैं एलईडी में। और ये वीडियो बिल्कुल दोस्तों लाइव है, जो नए टेक्नीशियन है उनके लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब ऐसा फॉल्ट आता है ना कि नहीं हो सकता, वो कब कहते हैं जब भाई उन्होंने सब चीज़ चेक कर ली हो, क्योंकि सप्लाई अप्लाई होगी तो वो तो सिंपल सा है, कोई मॉडल पोडल लगा के चला देते हैं। लेकिन जो आगे फॉल्ट बनता है ना, वहाँ पे जो है ना नए टेक्नीशियन और जो पुराने भी टेक्नीशियन है इस काम में, वो थोड़े इलझ जाते हैं। तो उसको मैं कैसे क्लियर कराता हूँ अभी आप देखना बिल्कुल बढ़िया तरीके से। और हमारी एक वेबसाइट है S.k Electronic के नाम से, तो वहाँ पे जो है ना हर एक डेटा शीट मिल जाती है, मदरबोर्ड की भी, पैनल की भी, और दोस्तों रिपेयरिंग से रिलेटेड भी। तो उससे आप बहुत बेनिफिट पा सकते हैं इसे रिपेयर करने में, क्योंकि मैं उनकी सहायता लेता हूँ। वैसे तो मुझे पता है, लेकिन मैं उनकी सहायता क्यों लेता हूँ, क्योंकि दोस्तों हर एक बोर्ड की डिटेल अलग होती है। तो जैसे इसकी बोर्ड की भी डिटेल अलग ही होगी, क्यों होगी, क्योंकि हर बोर्ड एलईडी में एक बोर्ड नहीं होता है।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक पेज और रहेगा, इसको और खोल लेते हैं और अभी आपको दिखाते हैं। ये है स्मार्ट थर्टी टू इंच और जो इसमें बोर्ड लगा हुआ कॉम्बो बोर्ड है। यहाँ पे दो पेज और हैं। कॉम्बो बोर्ड किसे बोलते हैं? जिसके अंदर सप्लाई, इन्वर्टर सेक्शन, बैकलाइट का सब कुछ एक ही जगह लगा होता है, उसे बोलते हैं कॉम्बो बोर्ड। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक कनेक्टर लगा हुआ है स्पीकर का, हमने हटा लिया। उसके बाद ये भी हटा लेते हैं, इसको लगाएंगे बाद में। और उसके बाद यहाँ पे दोस्तों हमारी मेन लीड निकाल लेते हैं यहाँ से। तो ये हमने मेन लीड निकाल ली। अब ये है इसका यहाँ पे साइड में पैनल, तो ये हमें दोस्तों इसका पैनल को यहाँ से खोल लेना है, क्योंकि दोस्तों रिपेयर करके आपको दिखाएंगे तो दोस्तों सीधी सी बात है, वो चला के दिखाना पड़ेगा। तो हमने ये अलग कर दिया है। अभी हमें क्या करना है, इसको एक तरफ कर देना है सारे आइटम को। और यहाँ पे जो जितने भी पेच हैं सारे आपको एक तरफ कर लेने हैं, क्योंकि एलईडी के नीचे नहीं आने चाहिए, वरना पैनल टूटने का खतरा रहता है। तो चलिए अब दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको समझ जाना कैसे है। देखिए पहले यहाँ पे पैनल लगा देते हैं। ये हमने पैनल लगा दिया और हमने यहाँ पे से पावर सप्लाई कनेक्ट कर दी है। पावर सप्लाई कनेक्ट करने के बाद यहाँ देख सकते हो कोई भी इंडिकेटर नहीं है। अब यहाँ आ जाते हैं जी, सबसे पहले देखिए मल्टीमीटर लिया, यहाँ रख दिया। आइए कैमरामैन थोड़ा आगे करिए, दिखाइए सर। ये देखिए यहाँ पे अभी मल्टीमीटर ऑटो मोड में है, तो एक प्रोब इसकी ग्राउंड करेंगे। तो ग्राउंड करने से पहले आप दोस्तों प्राइमरी वोल्टेज आपको चेक करनी पड़ेगी कैपेसिटर की। तो यहाँ पे देखिए जो मेन कैपेसिटर है ये प्राइमरी में लगा होता है। तो सबसे पहले देखिए सर यहाँ पे दिखाइए, ये दो लैग है ना, इन पे हमें वोल्टेज चेक करनी होगी कितनी आ रही है। तो अभी मीटर पे फोकस करना, तो सर मीटर पे दिखाइए हमारी ऑडियंस को। देखिए दो सौ इक्यासी वोल्टेज आ रही है। तो इसका मतलब क्या है, जो हमारे यहाँ पे कैपेसिटर ये फ्यूज़ लगा हुआ है, कोयल लगी हुई है और यहाँ पे रेक्टिफायर लगा हुआ है और ये कैपेसिटर, तो ये हमारा यहाँ से क्लियर है बिल्कुल, यहाँ से कोई फॉल्ट नहीं है इसके अंदर। फिर आ जाता है हमारा सेकेंडरी सेक्शन, क्योंकि प्राइमरी सेक्शन हमारा क्लियर हो चुका है कि भाई प्राइमरी सेक्शन इतना ठीक है। तो सेकेंडरी सेक्शन में क्या चेक करेंगे, देखिए यहाँ पे एक डायोड ये है और एक डायोड ये है, यहाँ पे डायोड का सिंबल ही बना हुआ है। तो ये होता है बारह वोल्ट का, ये होता है चौबीस वोल्ट का। तो चलिए दोस्तों चेक कर लेते हैं। ये ऐसा नहीं है चौबीस ही आए, चौबीस में बाईस, बीस, बाईस के आसपास आ सकती है। तो एक प्रोब करें ग्राउंड, तो ये यहाँ पे लोहे पे एरिया पे, ये एच डी एम आई वाले एरिया पे इस तरह से ग्राउंड कर लेंगे, ध्यान देना। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो एक डायोड ये है, इस पर चेक करते हैं। तो ये देखिए 12 वोल्ट बिल्कुल करेक्ट आ रही है, यहाँ पे देख सकते हैं ना। यहाँ पे देखिए, ये देखिए, ये मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे मैंने एक रेड लगाया और यहाँ निगेटिव लगाया, बिल्कुल 12 वोल्ट बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद यहाँ पे ये 20 वोल्ट से लेकर 25-30 तक आती है, इस पे देखते हैं कितने हैं। तो देखिए डीसी के 22.50 वोल्ट बिल्कुल करेक्ट आ रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, हमारा प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्शन जो है सप्लाई का वो ठीक है। तो हम सप्लाई पे काम करना छोड़ देंगे, हमें ये क्लियर हो गया कि हमारी सप्लाई बिल्कुल ठीक है, सप्लाई में कोई फॉल्ट नहीं है। अब अगला फॉल्ट है कहाँ पे, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे देखना है मॉडल नंबर क्या है। देखिए देखिए यहाँ पे दिखाइए सर कैमरामैन, एस पी तीन सौ अट्ठावन बाईस पॉइंट टू, ये इसका दोस्तों डिटेल है। तो इसमें क्या होता है, यहाँ पे जो ये कन्वर्टर लगे होते हैं, ये कॉयल जो लगे होते हैं, जैसे यहाँ पे देख सकते हो एक कॉयल ये है, एक कॉयल ये है और एक कॉयल ये है, एक कॉयल ये है। तो आप यहाँ पे ये देख रहे हैं सारी इन्हें बोलते हैं हमारी रेगुलेटर की जो कॉयल होती हैं, जो हमारे टेस्ट पॉइंट होते हैं। तो इन टेस्ट पॉइंटों की कुछ वोल्टेज होती हैं, मैं आपको बताता हूँ। देखिए जैसे ये वाला टेस्ट पॉइंट है यहाँ पे, तो इस टेस्ट पॉइंट पे फाइव पॉइंट कुछ वोल्टेज मिलनी चाहिए थी। अगला जो है ये वाली जो टेस्ट पॉइंट ये वाला हमारा वन वोल्ट का है। अगले वाला जो हमारा टेस्ट पॉइंट है यहाँ पे देख सकते हो ये वाला, ये थ्री पॉइंट थ्री का है। और ये वाला जो है यहाँ पे टेस्ट पॉइंट ये वन पॉइंट फोर वोल्ट का है। और ये जो रेगुलेटर लगा हुआ है ये फाइव वोल्ट का है। तो ये ये कहोगे सर आपको कैसे पता लगा, तो इसका दोस्तों एक सिस्टमेटिक डायग्राम मिल जाता है, आप किसी भी इंटरनेट से आप निकाल सकते हो। तो दोस्तों मुझे तो पता है क्योंकि हम दोस्तों इसका काम करते रहते हैं। अब हमें यही वोल्टेज चेक करनी पड़ी। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो एक रेगुलेटर लगा हुआ है, ये रेगुलेटर आईसी ये ये देखिए सर यहाँ पे दिखाइए जरा थोड़ा सा करीब से, ये देखिए यहाँ पे एक आईसी लगी हुई है, ये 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 हमारी पाँच वोल्ट जनरेट कराने के बाद मतलब बारह से पाँच करती है, बारह से three point three, one point two सब जगह पहुँचाती है। तो चलिए दोस्तों आपको क्या करना क्या है, ये निगेटिव प्रोब यहाँ ग्राउंड कर देनी है और इसकी पिन नंबर वन पे, वो सॉरी पिन नंबर फोर पे आपको फाइव वोल्ट चेक करनी है। तो ये दोस्तों देखिए हमने पिन नंबर फोर पे चेक करने हैं वोल्टेज। तो देखिए दोस्तों कोई भी वोल्टेज नहीं आ रही है, देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कोयल है, मैंने बताया इसका, इस पे चेक करते हैं वन पॉइंट टू वाली, देखिए वन पॉइंट इस पर तो वोल्टेज आ रही है। फिर यहाँ पे थ्री पॉइंट थ्री वाली चेक करते हैं, देखिए ए सी थ्री पॉइंट दिखा रहा है, ये गलत है। यहाँ से आ जाते हैं दोस्तों, इस पर भी नहीं दिखा रहा, इस पे आ जाते हैं, इस पे भी नहीं दिखा रहा। तो इसका मतलब क्या हुआ, हमारे रेगुलेटर सेक्शन जो है वो सारा बंद है। और इसमें देख सकते हो यहाँ पे प्रोब लगाई निगेटिव पे और पिन नंबर यहाँ पे फोर पे लगाई, तो भाई इसमें शॉर्टिंग भी नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो आईसी है वो ओपन हो चुकी है, इसने काम करना बंद कर दिया। अब कहोगे सर हम आईसी कहाँ से लाएं, हमारे पास कोई बोर्ड भी नहीं है। तो मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, मार्केट में ये वाला एक कन्वर्टर मिलता है, देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए इस पर लिखा है सी ए बारह पैंतीस, ये दो हैं पीस, मैं इसे यहाँ एक कर लेता हूँ। तो आपको करना क्या है, मैं आपको सिंपल से बताता हूँ यहाँ से क्या सीन होता है। ये बारह पॉइंट आया, बारह से पाँच आया, पाँच से थ्री पॉइंट थ्री बना और थ्री पॉइंट से वन पॉइंट टू बना, तब हमारा सारा सिस्टम चलता है। अब हमारा बारह तो बन रहा है वो बड़ी आईसी को चलाने के लिए, लेकिन बड़ी आईसी से बाकी जो काम करेगा वो हमारा five volt three point three one point two से होएगा, वो हमारी बन नहीं रही, तो एलईडी टीवी चलेगी कहाँ से। तो यही चीज़ है। अब हम दोस्तों हमने लिया है बक कन्वर्टर, इसे बोलते हैं बक कन्वर्टर, ठीक है ना। इसका मॉडल देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखिए, देखिए एलईडी ये कभी कभार काम कर भी जाती है, पर लेकिन जो है ना दिक्कत बनी रहती है। तो अब हम देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है सी ए बारह पैंतीस, जो कभी कभार काम करती है ना वो आई सी का ही फॉल्ट होता है इसमें। तो ये देखिए सी ए बारह पैंतीस लिखा हुआ है। अब आपको करना क्या है, इसको आपको फाइव वोल्ट पे डिफॉल्ट सेट करना है। तो यहाँ से हम प्लग बंद कर देते हैं, प्लग हटा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखिए, ये देखिए five volt, three point three volt, two point five, जो मतलब जिसकी रिक्वायर होती है। तो फाइव वोल्ट को आपको सेल डिफॉल्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हम आयरन को करते हैं ऑन। तो अब आपको करना क्या है, सिंपली तीन तार लेने हैं।
इस तरह के तीन तार ले लेने हैं आपको इस तरह के, ठीक है। आपको करना क्या है, अब ये तीनों तारों को आपको कनेक्ट करना है। कहाँ कहाँ करना है अभी ध्यान देना। ये देखिए तीन तार लिए हमने इस तरह के। आपको लेना है यहाँ पे ब्लैक, कोई सा भी कलर ले लो जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। आपको करना क्या है, यहाँ से 12 वोल्ट उठानी है और 5 वोल्ट जहाँ पे देनी है वो उठानी है। तो देखिए बहुत सिंपल है। अब देखिए एक है निगेटिव, एक हमने ब्राउन कलर का लिया, एक लिया रेड कलर का। तो रेड कलर लेंगे हम आउटपुट, यानी कि हम तीन तार लेंगे कोई भी। तो अब हम देखिए दोस्तों करते क्या है, यहाँ से लेते हैं सोल्डर और अभी आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से दिखाएंगे। देखिए रिपेयर होना चाहिए तो रिपेयर तो करके भेजेंगे, इसको रिपेयर करके दिखाएंगे आपको, बहुत सिंपल तरीके से दिखाएंगे। अब देखिए यहाँ पे दिखाइए सर, एक मिनट थोड़ा पास से दिखाइए। देखिए पिन नंबर फोर पे आपको यहाँ पे एक पी ए सोल्डिंग कर देनी है। ये देखिए पिन नंबर फोर पे हमने यहाँ पे सोल्डिंग कर दी है, आप देख सकते हैं। ये देखिए बहुत अच्छे सोल्डिंग कर देनी है, कहीं शॉर्टिंग वोटिंग ना हो। ये हल्का सा यहाँ पे अटैच हो रहा था दूसरी पिन से, हम इसे यहाँ से हटा देते हैं, तो यहाँ से अटैच ना हो पाए किसी और से, बस ये अपने पे ही रहे। ये देखिए ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सोल्डर मारेंगे इसकी पिन नंबर फोर पे। सोल्डिंग आपको अच्छे से करनी है, कहीं भी अटैच ना हो जाए, बस ये है, ठीक है जी। पिन नंबर फोर पे यहाँ पे अटैच हो चुकी है। अब आपको करना क्या है, ये जो रेड वाला मतलब ब्राउन वाला देख रहे हैं, ये आपको बारह वोल्ट पे लगाना है। तो हम यहाँ बारह वोल्ट वाली लाइन पे लगाएंगे, यानी कि जो बीच वाली है इसका, ये बेस एरिया जो है, आधार जो है इसका, वे हम बारह वोल्ट वाली पे लगा देंगे। और एक लगाना है हमें निगेटिव पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे वैसे कनेक्टर भी दिया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो। तो इसको एक लगाना है आपको निगेटिव प्रोब पे। तो निगेटिव कहाँ है इसकी, देख सकते हो यहाँ पे दोस्तों प्लस भी है, माइनस भी है और ग्राउंड भी है। तो उसके लिए आपको दोस्तों यहाँ करना क्या है, ये देखिए एक प्रोब ग्राउंड लेनी है और यहाँ पे देखिए दो पिने हैं, ये बारह वोल्ट वाली, इस पे से भी ले सकते हैं। तो ये देखिए एक तरफ आ रही है रीडिंग और एक तरफ आनी चाहिए बीप। तो देखिए बीप आ रहा है, तो हम ये जो है ना बीप वाले पे लगा लेंगे जिस पे बीप आ रहा है ग्राउंड से, क्योंकि ग्राउंड इसका यहाँ से ले लेंगे हम। ये देखिए सिंपल, ये ग्राउंड ले लिया हमने, ठीक है जी। अब यहाँ पे आप सिंपल सा देख सकते हो, हमारा यहाँ पे बारह वोल्ट की लाइन आई, ग्राउंड आया और जो आउटपुट हमें देनी है वो आई है, ठीक है ना। ये हमारा इस तरह से हो गया, ये देख सकते हो। अब यहाँ पे हमारा काम हो गया यहाँ तक। अब आपको करना क्या है, सिंपली ये तीन तार कनेक्ट करने हैं एक बक कन्वर्टर में। तो कैसे कैसे करने हैं अभी देखिए। आउटपुट के लिए हमने कौन सा लिया, रेड लिया था, तो इसको कर लेंगे एक तरफ और ये लेंगे यहाँ पे इस तरह से, ये देखिए इस तरह से, तो और ये बक कन्वर्टर पे देखिए मैंने कहा था सेट डिफ़ॉल्ट कर लेंगे, पाँच वोल्ट वाले जंपर कर देंगे। इसे पाँच वोल्ट वाले पे हम जंपर कर देंगे। देखिए हमने पाँच वोल्ट वाले को जो है ना जंपर कर दिया है, जिससे कि इसकी आउटपुट पाँच वोल्ट होए। अब यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए आई एन प्लस और आई एन माइनस, और यहाँ लिखा हुआ आउट प्लस और माइनस। तो माइनस और माइनस ये तो एक ही है, तो यहाँ पे प्लस एक ही माइनस लगाएँगे फिलहाल के टाइम। बस हम प्लस इनपुट और प्लस आउटपुट लेंगे। तो आउटपुट के लिए हमने कौन सा प्लस लिया था? रेड वाला। तो हम इस रेड वाले को लगा देंगे। सर नीचे दिखाइए थोड़ा सा आप, ये देखिए रेड वाले पे लगा लिया जी जो हमने आउटपुट ली। अब हमने इनपुट कौन कौन सी दी? रेड वाली दी हमने, मतलब ब्राउन वाली दी प्लस के लिए, और ये हमने ब्लैक वाली दी माइनस के लिए। तो ये देख सकते हैं। ठीक है जी, हमारा यहाँ पे कन्वर्टर लग के रेडी है। अब हमें जो है ना एक बार एलईडी को चेक कर लेना है। एक बार चेक कर लेते हैं। हमने फाइव वोल्ट सेट की है इसकी, तो यहाँ में हमने सेट को ऑन किया तो अभी देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन लाइट आ चुकी है। और देखिए एलईडी चल भी चुकी है, अभी चल के बंद हुई। मैं इसे डायरेक्ट चलाता हूँ, ये आप देखिए यहाँ से सेट को गया ऑन। अब देखिए दोस्तों, अब है आपको दिखाने वाली चीज़, ये देख सकते हैं आपके सामने एलईडी टीवी यहाँ चल चुका है। ये देखिए अभी यहाँ पे आपको लोगो पोगो भी दिखाते हैं। ये देखिए भाई सैमसंग आ चुका है आपके सामने लिखा हुआ, ये देखिए बढ़िया तरीके चल रहा है। और ये देखिए आपका यहाँ पे लोगो पोगो जो भी आना था इसमें आ चुका है, स्मार्ट टीवी लिखा आ चुका है। और एलईडी टीवी आपका जेन्युइन तरीके चल रहा है, जैसे मतलब चलना चाहिए। और यहाँ देख सकते हो अब ग्रीन लाइट भी आ रही है, जो पहले लाइट वाइट कुछ आ ही नहीं रही थी इसके अंदर। ठीक है, ये देखिए H D M I one पे आ चुका है और हमारा टीवी चल के रेडी है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में जरूर बता देना। वीडियो अच्छे तो लाइक कर देना है, क्योंकि मेहनत करके आपको समझाते हैं। ये चीज़ आपको दोस्तों पैसे लेकर भी कोई नहीं बता सकता, जो हम इतनी अच्छी अच्छी डिटेल आपको दे रहे हैं। आप देख सकते हैं, फिर से देख लो कैसे कैसे लगाया मैंने। आउटपुट दे दी हमने यहाँ फाइव वोल्ट और यहाँ से बारह वोल्ट ली और ग्राउंड लिया और अपना बक कन्वर्टर लगाया। और देख सकते हो अपना एलईडी टीवी दोबारा बढ़िया तरीके से मैं बंद करके दोबारा चलाता हूँ। देख सकते हो वही एलईडी टीवी है। अभी ये ये भी मत कहना कि वीडियो फेक है, बिल्कुल रोकी भी नहीं है कहीं पे। ये देखिए बंद करता हूँ, ये मैंने यहाँ से बंद किया और इसे यहाँ से चला दिया। अब देखिए अब एलईडी टीवी ऑन हो जाएगा। तो रेड स्क्रीन आई, देखिए ये देखिए सैमसंग आ चुका है लिखा हुआ, हमारा टीवी यहाँ पे बढ़िया चल चुका है। तो बताइए दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ हमें कमेंट में जरूर बता देना और वीडियो को लाइक कर लेना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।